lovephilosphy. दोस्तों, ये poem लिखी गई थी पर्सी बी शैली के द्वारा, जिन्हें pbshelley के नाम से भी जाना जाता है। ये इस poem में अपनी बिलव्ड के बारे में बोलना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं और उन्हें बताना चाहते हैं कि लव कितनी सुंदर चीज़ है। दिस poem जो है पब्लिश हुई थी, इस पब्लिश इन 1819 और ये एक सिडक्टिव आर्ग्यूमेंट है between poet and his beloved. इसमें 16 लाइंस हैं जो कि डिवाइडेड हैं टू ऑक्टेव्स। टू ऑक्टेव्स का मतलब है एक लाइन में आठ के स्टेंजा होते हैं, आठ लाइंस होती हैं, उसे ऑक्टेव्स कहा जाता है। तो दोस्तों, अगर हम बात करते हैं pbshelley की, तो pbshelley का जन्म हुआ था 4 अगस्त 1792 में, उनकी डेथ हुई थी 8 जुलाई 1822 में। और ये एक बहुत बड़े लाइक इंग्लिश रोमांटिक पोएट्स में से एक थे। इनकी आइडियाज़, इनकी जो आइडियोलॉजी थी वो नॉन वायलेंस यानी अहिंसावादी थे, वेजिटेरियन थे। इनके फेमस वर्क है ओजीमैंडिस और टू द वेस्ट। सो हम बात करते हैं lovephilosphy poem के बारे में और वर्ड टू वर्ड हम चाहते हैं इसको समरी करें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये एक ऐसी poem है जिसमें पोएट अपने दिल की बात को बयां करते हैं, लिखते हैं और अपनी बिलव्ड तक चाहते हैं कि ये बात उनकी पहुँचे। सो, शुरू करते हैं। The fountains mingle with the river and the rivers with the ocean. यहाँ पर पोएट कहते हैं कि जैसे कि फाउंटेन्स हैं वो मिंगल करती हैं लाइक अपने रिवर के साथ और नदियाँ उनसे टकरा के जाती हैं फाउंटेन से। जिस तरीके से फाउंटेन्स और रिवर की जोड़ी है वैसी and the rivers with the ocean, और जो रिवर्स हैं वो समुद्र में चली जाती हैं, मतलब कहीं ना कहीं वो सिंगल से डबल हो रही हैं। The winds of heaven mix forever with a sweet emotion, और उसमें जो सुंदर सुहानी हवा है, ऐसा लगता है मानो आप स्वर्ग की हवा आपको फील हो रही है, वहाँ से एक सुंदर मीठी सी हवा आ रही है। Nothing in the world is single, खुद वो कह रहे हैं कि इस संसार में कहीं पे भी कोई भी सिंगल नहीं है। All things by a law divine in one spirit meet and mingle, why not I with you. So कह रहे हैं कि क्यों नहीं हम भी दोनों एक हो जाते हैं, हम क्यों अलग अलग हैं। जैसे कुदरत ने, कुदरत का नियम है कि हर चीज़, हर चीज़ का एक जोड़ा, एक पैर है, तो हम भी क्यों नहीं एक पैर में तब्दील हो जाते हैं। See the mountains kiss high heaven and the waves clasp one another. तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि माउंटेन्स को देखो वो कैसे हेवन को किस कर रहे हैं, कैसे ऐसे लगता है कि माउंटेन्स एक दूसरे से मिल रहे हैं। And the waves clasp one another, और जो समुद्र की लहरें हैं वो ऐसे छलकती हैं जैसे वो एक दूसरे को गले लगा रही हों। No sister flower would be forgiven if it disdain its brother. तो यहाँ पर कह रहे हैं कि कोई भी फीमेल फ्लावर को क्षमा नहीं किया जाएगा, माफ़ नहीं किया जाएगा, फॉरगिव नहीं किया जाएगा अगर वो मेल जो हैं उसे लाइक ऑपोजिट होती हैं, उस, उनको नहीं मानती हैं या उन, उनके प्यार को नहीं समझती हैं। And the sunlight clasps the earth, और जो धूप है, सनलाइट है, जो सूर्य की रोशनी है, वो ऐसा लगता है कि कहीं धरती को अपने गले लगा रही है। And the moon beams kiss the sea, और जो मून बीम्स हैं वो भी ऐसा लग रहा है जैसे समुद्र को प्यार कर रही हूँ, किस कर रही हूँ। जो चंद्रमा की रात में उसकी लाइट होती है वो ऐसा प्रतीत होता है जैसे समुद्र को प्यार से देख रही हैं या प्यार कर रही हैं। What is all this sweet work worth if thou kiss not me. तो इन सभी चीज़ों का क्या फ़ायदा, क्या इनकी इनकी वर्थ रह गई है अगर इन सब चीज़ों का उदाहरण देने के बाद, इन सब चीज़ों के बारे में बताने के बाद भी तुम मुझे प्यार नहीं करती हो, तुम मुझे किस नहीं करती हो। तो यहाँ पर पोएट अपनी बिलेवड को मनाने के लिए, उनको लव्स फिलॉसफी समझाने के लिए इतने सारे उदाहरण दे रहे हैं, जहाँ पर उन्होंने धरती, आसमान, चाँद, तारे सभी का उन्होंने यहाँ पे विवरण दिया है कि ये इन ये सब चीज़ें ऐसे लगती हैं जैसे मिंगल कर रही हैं या एक पैर की तरह हैं, जो कि एक कुदरत का नियम है। तो दोस्तों ये थी poem lovephilosphy By P.B Shelley. आशा करती हूँ आपको ये poem ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये poem अच्छी लगे तो आप ज़रूर चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much and take care.